नमस्कार, Bharat Homeopathy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और अगर आप vitiligo के पेशेंट हैं, आप सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, तो इस diwali आपको ये गलतियां बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप ये गलतियां करते हैं तो आपके सफ़ेद दाग बढ़ सकते हैं, आपका vitiligo स्प्रेड हो सकता है। तो आपको ये गलतियां बिल्कुल नहीं करनी। कौन सी हैं ये गलतियां, चलिए जानते हैं। सबसे पहले आपको पता है vitiligo एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। जिस वक्त आपका इम्यूनिटी सिस्टम हाइपर एक्टिव होकर आपकी बॉडी में melanocyte cells को डैमेज पहुंचाने लग जाता है, उसी सिचुएशन को vitiligo कहते हैं। और जब melanocyte cells का डैमेज बहुत ज़्यादा होता है तो आपकी बॉडी में मेलेनिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है, और जब आपकी बॉडी में मेलेनिन का प्रोडक्शन जिस भी हिस्से में कम होता है वहीं आपको सफ़ेद दाग देखने को मिलते हैं, क्योंकि मेलेनिन आपके skin colour को डेवलप करता है। और जब भी आपकी बॉडी में मेलेनिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है तो आपको सफ़ेद दाग को फेस करना पड़ता है। तो ऐसे में आपको diwali पर इन बातों का ध्यान रखना है कि आपकी बॉडी में toxins ना बढ़ें, मेलेनिन का प्रोडक्शन कम ना हो, क्योंकि आपकी बॉडी एक ऐसे एटमॉस्फेयर में काम कर रही है जहां आपका इम्यूनिटी सिस्टम ही आपकी बॉडी के एक्टिव सेल्स को डैमेज कर रहा है। तो ऐसे में अगर आप toxins की अमाउंट बढ़ा देते हैं तो ये आपके लिए खतरनाक होगा, आपके vitiligo को बढ़ा सकता है। तो आपको इस diwali क्या करना है, सबसे पहले आपको fried food को बिल्कुल अवॉइड करना है, क्योंकि ये आपकी बॉडी में toxins के अमाउंट बढ़ाते हैं, आपके लीवर पर भी बर्डन बढ़ाते हैं, तो आपको fried food नहीं खाने हैं। नंबर दो, आपको packed food items को बिल्कुल अवॉइड करना है, क्योंकि packed food items में भी बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, ये आपके ब्लड में toxins के अमाउंट बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से आपका vitiligo स्प्रेड हो सकता है। और वहीं आपको अरेटेड ड्रिंक्स जैसे कि पेप्सी है, कोका कोला है, फैंटा है, इस तरीके की cold drinks को आपको बिल्कुल अवॉइड करना है, क्योंकि ये भी आपकी बॉडी में toxins के अमाउंट को बढ़ाती हैं, आपके vitiligo को aggravate कर सकती हैं। और इसके साथ साथ आपको non veg diet, even diwali पर पेशेंट्स नहीं प्रेफर करते, फिर भी अगर आप non-vegetarian हैं और आप नॉन वेज डाइट प्रेफर करते हैं तो आपको इसको भी बिल्कुल अवॉइड करना है। और इसके साथ साथ आपको कुछ बातें हैं जिनका बहुत खास ध्यान रखना है, आपको पटाखों से भी बचना है और इसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा सनबर्न नहीं करना है। यानी अगर आप diwali पर कहीं भी घूमने जाते हैं और धूप होती है तो आपको उस धूप से अपने आप को बचाना है, क्योंकि अगर आपके वाइट पैचेस पर एक्सेस sunlight पड़ जाती है तो इसकी वजह से भी आपके वाइट पैचेस और ज़्यादा बढ़ सकते हैं, उनमें इन्फेक्शन हो सकता है और इवन आपको स्किन कैंसर तक हो सकता है। तो ऐसे में आपको ये गलती नहीं करनी है। और वहीं आपको सिट्रस फ्रूट यानी खट्टे फलों को भी अवॉइड करना है और खट्टी चीज़ों को भी अवॉइड करना है, क्योंकि ये vitiligo को बढ़ा देती है। जैसे कि आपका संतरा है, मौसमी है, नींबू है, आपको इन सभी को अवॉइड करना है, कीनू को, कीवी को, सभी को अवॉइड करना है। और इसके साथ साथ जैसे अचार हो गया, आपका इमली होगी, आपको ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी है। अब कई पेशेंट्स के मन में ये सवाल आया होगा कि vitiligo में विटामिन सी की डेफिशिएंसी होती है और आप हमें बोल रहे हैं कि हमें खट्टे फल नहीं खाने हैं, तो इसका एक रीज़न है। इसका रीज़न ये है कि खट्टे फल आपकी बॉडी में एसिड की अमाउंट को बढ़ा देते हैं और जब आपकी बॉडी में एसिड की अमाउंट बढ़ती है तो इस सिनेरियो में आपका vitiligo aggravate हो सकता है। तो आप विटामिन सी के लिए विटामिन सी की टैबलेट ले सकते हैं, लेकिन आपको खट्टे फल नहीं खाने हैं। और इसके साथ साथ आपको कुछ बातों का खास ध्यान रखना है कि आप diwali पर जो भी खाते हैं उनमें विटामिन बी ट्वेल्व अच्छा हो, फॉलिक एसिड बहुत अच्छी अमाउंट में हो, तो आप देखेंगे आपका vitiligo बढ़ेगा नहीं, वो कंट्रोल में रहेगा। और ये डाइट आप अपना डेली बेसिस पर भी कंटिन्यू रख सकते हैं। और इस diwali आप एक घरेलू उपाय अपनाकर भी अपने vitiligo की प्रॉब्लम से बचे रह सकते हैं। वो क्या है, उसके लिए आपको लेनी है हल्दी और सरसों का तेल। आपको उसका हल्का सा पेस्ट बनाना है और इस पेस्ट को हल्के हल्के हाथों से अपने वाइट पैचेस पर लगाकर रखना है। इससे क्या होगा, अगर आप इसको कंटिन्यूटी में करते रहते हैं तो आपके स्किन का कलर धीरे-धीरे नॉर्मल होने लगता है और आप vitiligo की प्रॉब्लम से धीरे-धीरे रिलीफ पाते हैं। लेकिन ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ये बाहर की skin problems है ही नहीं, तो ऐसे में आपको मेडिकल ट्रीटमेंट को भी अपना कंटिन्यू रखना है। आपको दवाइयों को बिल्कुल बंद नहीं करना है। जहाँ से भी आप दवाइयाँ ले रहे हैं आप उस ट्रीटमेंट को ज़रूर कंटिन्यू रखें। अगर आप vitiligo के पेशेंट हैं, सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर हमारे डॉक्टर की टीम से कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप vitiligo से रिलेटेड किसी भी विषय पर कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट के थ्रू हमें लिखकर भेजें, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही ये जानकारी आपको यूजफुल लगी है तो आप इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें। और अगर आप ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.